अर्थराइटिस की समस्या अगर बहुत गंबीर है और डॉक्टर आपको कोई ये कह राएगी जी ऑपरेशन करा लो तो हाथ जोड़कर कहता हूँ ऑपरेशन तो कभी मत कराना क्योंकि आप जिस इस्तिती में हैं उससे भी ज़्यादा खराब हो जाए इस हिंदुस्तान के भूदपूर प्रधानवंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेई ने दुनिया के सबसे बड़े डॉक्टर से ऑपरेशन कराया था नहीं कराया इस स्पेशल चार्टेट प्लेन भेजकर अमरीका से उस डॉक्टर को बुलाया डॉक्टर रानावत और उसने दुनिया के सबसे अच्छे घुटने कप्स लाकर अटल जी को फिट किये हैं अटल जी को देख लीजे आप पहले तो थोड़ा चल लेते थे अब तो चलना ही बंद हो गया सिर्फ वीलचेयर पर ही रहते हैं और वो खुद कहते हैं कि मैं पहले से ज़्यादा तकलीफ में हूँ तो आप मत करिए फिर आप बोलेंगे जी क्या करें डॉक्टर बोलता ओपरेशन मत करें बोलते हैं चूना खाईए चूना चारिये है अमलता को कम करता है ज़्यादा अमलता बढ़े तो अर्थराइटिस होता है तो चूना खाईए खाने का तरीका मैंने बता दिया दही में, छाच में, पानी में, जूस में और एक दिन में अर्थुराइटिस के पेशन्ट दो ग्राम खा सकते हैं स्वस्था आदमी तो एक ही ग्राम खाए चुना खाए मैथी दाना लीजिए चारिये है और सबसे चारिये चीज जो है वो है हार सिंगार का पेड़ हार सिंगार देखा है परिजात, हार सिंगार छोटा सफेद रंग का एक फूल आता है और केसरिया डिंडी होती है सफेद फूल और केसरिया डिंडी बहुत तेज खुश्बू है रात को ही खिलता है रातरानी भी कुछ लोग कहते हैं हारसिंगार कहते हैं ये पेड़ के जो पत्ते हैं वो ब्रह्मान्ड में सबसे ज़़ादा चारिये माने जाते हैं जो भी औशदिया तो इसके पत्ते कहीं भी मिल जाएं चार-पांच पत्ते पीसिए पीस कर पानी में डालिए खूब उबालिए पानी इतना उबालिए कि थोड़ा कम हो जाए आधा रह जाए फिर थंडा कर लीजे फिर वोई पानी चाय की तरह से चुस्कियां ले लेकर सबेरे खाली पेट पीजे मैंने ये देखा है गंबीर से गंबीर अर्थराइटिस पेशेंट को हफते दस दिन में ही रिलीफ कर देता है तो ये कहीं भी मिल जाए नहीं मिले तो हार सिंगार का पौधा गुडवांचरी में है तो आप थोड़े पौधे बटवा दीजे सब अपने घर में लगा लें गंबले में हो जाता है आसान और कुछ खाली स्पेस है तो जरूर क्यों ये हर घर में रहे पेड कारण क्या है कि आज अर्थराइटिस ही सबसे ज़्यादा तकलीफ दे रहा है लोग सुगंदी तो आएगी नीद अच्छी देगा जहां आपका बेड रूम है उसके पीछे जरूर लगा लीजे और उसका पत्ता आपको अर्थराइटिस से मुक्ती देगा और दोनों तरह की अर्थराइटिस रूमेटिड और ऑस्टियो दोनों ही खतम होती है इस हार सिंगार के पत्ता